यूक्रेन के लोग सडक मार्क के जरीए पडोसी राजियों में जाने की कोशिश कर रहे हैं और लगातार सैटलाइट इमेजिस के जरीए भी पता चल रहा है कि कैसे बॉर्डर की इलाकों पर ट्राफिक जाम लग गया है क्योंकि भारी तादाद में लोग अब यूक्रेन चोड़ कर पडोसी राजियों में जाने की कोशिश कर रहे हैं और यूक्रेनी नागरिक देश छोड़ना चाते हैं अब तक करीब एक लाख यूक्रेनी नागरिक जो है वो पोलन्ड पहुँच गए हैं पोलन्ड सटा हुआ है यूक्रेन से साथ ही तस्वीरे बाकी राजों से भी आ रहे हैं और ये आठ तस्वीरे आप देखिए किव से लगातार तबाही की दर्दनाक तस्वीरे सामने आरे है दिन हो या राग हो यूकरेन की राजधानी में धमाकों की गुंच कम होने का नाम नहीं ले रही है रूसी सेना रिहाईशी इमारतों को भी निशाना बना रही है हाला कि वो इस बात को कुबूल नहीं रहे हैं लेकिन घरों के अंदर भी तबाही का मनजर साफ देखा जा सकता है पूरे शहर में बारूत का धुआ नजर आ रहा है सडकों पर खड़े वाहन जलकर खाक हो गए है यूपरेन के लोगों के जिन्दगी खाना बदोश हो चुकी है और सीमा पर भारी भीड जमा है